आप देख रहे हैं Love With Astrology.
प्यार के रिश्तों में अपनापन चाहिए, संबंधों में विश्वास चाहिए, यकीन चाहिए। जब कोई रिश्ता बनता है, जब कोई रिलेशन बनता है, जब कोई संबंध बनता है, तो उसके पीछे बहुत सारा रिसर्च चलता है। शरीर तो थक जाता है, लेकिन मन और आत्मा निरंतर चलता है। बड़ी बड़ी बातें नहीं करके बड़ी विशुद्धता के साथ आज आपको कह रहा हूं, दो सुपारियां सिर्फ यहां रखिए। कहां रखिए? दो सुपारी इस प्रकार से यहां रखिए। उसके बाद तुम्हें एक होने से कोई रोक नहीं सकता। चाहे तुम्हारी ससुराल में दिक्कत हो, चाहे तुम्हारे रिलेशन में दिक्कत हो, चाहे तुम्हारे प्यार में दिक्कत हो, चाहे तुम्हारे पार्टनर के साथ दिक्कत हो, या तुम्हारी शादी के बाद की कोई बड़ी समस्या हो। समस्या किसी भी प्रकार की हो, रिश्तों से, संबंधों से और प्यार से, दो सुपारियां सब ठीक कर सकती हैं। जानिए पूरा विश्लेषण।
आप देख रहे हैं Love With Astrology.
नमस्कार, मैं हूं आचार्य सतीश अवस्थी, आपका बहुत स्वागत करता हूं Love With Astrology में। Love With Astrology आपके अपने जीवन में प्यार भरने का एक साधन है। Love With Astrology आपके रिश्तों को, आपके संबंधों को और आपकी निजी और पर्सनल लाइफ को, चाहे वो पारिवारिक लाइफ हो, चाहे मैरिटल लाइफ हो, चाहे लव लाइफ हो, चाहे रिलेशनशिप लाइफ हो, उसे पूरी तरह से रिपेयर करके, सुव्यवस्थित करके, सुनिश्चित करके आपके पक्ष में खड़ा करने का एक अद्भुत नाम है। इस सोच के पीछे बीसों सालों का रिसर्च है। इस रिसर्च में अभी तक जो भागीदारी निभा चुके हैं, जो लाभान्वित हो चुके हैं, उनकी संख्या क्लोज टू इक्कीस लाख है। यहां का सक्सेस रेट, जितने भी लोग आते हैं उसमें से काम कितनों को हो जाता है? पचानवे परसेंट प्लस लोगों का काम हो जाता है। यहां पर ऐसा क्यों होता है? इतना बड़ा परसेंटेज क्यों है? इतने ज्यादा लोगों को बेनिफिट क्यों होता है? यहां हर किसी का काम क्यों हो जाता है? क्योंकि यहां पर कोई कपोल कल्पित बनाए हुए उपाय नहीं बताए जाते। यहां पर गीता, वेद, पुराण, उपनिषद, शास्त्र और बड़े बड़े ग्रंथों का निचोड़ निकालकर आपको बताया जाता है। आज मैं कह रहा हूं, दो सुपारियां यहां रखनी है, तुम्हें एक होने से कोई रोक नहीं सकता। तुम्हारी ससुराल में तुम्हारा जीवन नर्क बन गया है तो भी, तुम्हारे पति पत्नी के बीच के संबंधों को बहुत खराब कर दिया गया है तो भी, तुम्हारे रिश्तों के बीच में कोई आ गया है अगर तो भी, और कोई प्यार, कोई रिलेशन, कोई व्यक्ति तुमसे बात नहीं कर रहा, रूठ गया और तुमसे दूर जा रहा है और तुम्हें वादों के खिलाफ जाकर के काम कर रहा है, ऐसी किसी भी सिचुएशन को ठीक करने का इसमें पूरा बल है। सुपारी पूजा पाठ इत्यादि में श्रीफल का भी काम करती है, पूर्णता का भी काम करती है। वेद कहता है पूर्णादपि नरापत पूर्णापत, पूर्णता का सबसे संयोगित और सबसे सुव्यवस्थित पात्र अगर कोई है तो वो सुपारी है। सुपारी की हो सकता है आकार विकार छोटा हो, परंतु इसका बेसिक आकार एक पृथ्वी के जैसा है, प्रकृति के जैसा है। इसको जब अंदर काटो तो चौरासी लाख योनियों की भांति इसके अंदर भी उतनी धारियां दिखती हैं, उतने अंदर खांचे दिखते हैं। जब आप इसको काटो तो इसमें कई रंग दिखते हैं अंदर। जिस प्रकार से मौसमी की कलियां दिखती हैं, वैसे इसमें आ, कत्थे की कलर और व्हाइट कलर की अंदर कलियां दिखती हैं। ऐसा लगता है कि मानो मक्खन और गुड़ का कोई लोंदा बना के बीच से काट रहा हो, ऐसा दृश्य दिखता है। ये एक्चुअली दो लोगों के सम्मिश्रण का नाम है। सुपारी बेसिकली दो लोगों को योगित करने का, संयोगित करने का, दो लोगों को एक करने का साधन का नाम है। पान में लोग पान सुपारी बोलकर खाते हैं, पूजा में लोग लौंग सुपारी बोलकर रखते हैं, बुरे कामों में लोग किसी की हत्या करने के लिए सुपारी की बात करते हैं। सुपारी के बड़े भावार्थ हैं, बड़े सारे शब्दार्थ हैं, लेकिन इसका योग, इसका संबंध अपने को विमुक्त करके दूसरे के रूप में रंग जाने का नाम है। सुपारी कभी भी अपने निजी स्वरूप में रह करके कुछ नहीं करती। लोग पूरे विश्व में कोई भी सिर्फ सुपारी खाने वाला आपको नहीं मिलेगा। कुछ लोग लौंग, इलायची, कत्था और चूने के साथ खाने वाले मिलेंगे, कुछ लोग हो सकता है कि पूजा पाठ के इत्यादि में, पर केवल और केवल सुपारी का अकेले उपयोग किया जाता हो, एकाकी नहीं है। ये संयोग की बात करने की, की विधा करने की व्यवस्था है। हाँ, संपूर्णतः विशुद्धम यद ज्ञान दोषम। ज्ञान में अगर दोष हो, अगर विशुद्धता की कमी हो, तो भैया सुपारी काम करती है। हाँ, अपुष्पम बोलते हैं इसको, अपुख्यम बोलते हैं इसको, अपुष्यम बोलते हैं इसको। संस्कृत में ये नाम जो है वो कहते हैं प्यार को बढ़ाने के लिए इसका नाम जाना जाता है, संबंधों को मधुर और एक करने के लिए इसको जाना जाता है। और खास बात बताऊं, पूजा में किसी भी चीज की कभी कमी हो जाए तो चावल और सुपारी दो ऐसी चीजें हैं कि वो उसके नाम पर चढ़ाई और रखी जा सकती है। इतना ही नहीं, इसके आगे की बात बताऊं, सुपारी एक ऐसी चीज है जिसमें लोग भगवान बना लेते हैं। सुपारी को सुपारी के ऊपर कलावा लपेटकर पंडित जी लोग गणेश, लक्ष्मी और जाने क्या ही बना लेते हैं। कोई भी देवी देवता ना हो, कोई मूर्ति ना हो, केवल सुपारी को रंग करके रख करके उसमें आवाहन करके पूजन कर लिया करते हैं पंडित जी लोग। सुपारी की बड़ी महती अनुकंपा है, बड़ी इसकी आ, इसके बारे में जितना कुछ कहा जाए उतना बहुत कम है। असित गिर समम स्यात् कज्जलम सिंधु पात्रे सुरतर वर्षाखा लेखनी पत्र बुर्वी लिखति गृहीत्वा शारदा सर्वकारम तदब तब गुणानाम मीश पारम नहीं आती, तब भी इसके बारे में लिखा जाना असंभव है। संपूर्णता इसमें कण कण में व्याप्त है। और ये जो उपाय है दो वाला, आज मैं कह रहा हूं, ये दो सुपारियां अपने बिस्तर के दोनों अलग अलग कोनों में रखिए। और एक आश्चर्य बताऊं, ये बोलकर जब रखोगे तो जिस जगह तुम सुपारी रखोगे वहां नहीं मिलेगी, बिस्तर के नीचे दबी होने के बावजूद भी। कुतर्क मत करना, जितना ढनंग सकती है उससे ज्यादा ढनगेगी। तुम बोल के तो देखो ये शब्द, और वो ढनंग कर जितना ज्यादा क्लोज आएगी उतनी ज्यादा परिस्थितियां तुम्हारे पक्ष में खड़ी होंगी। जो कह रहा हूं ऐसा करके तो देखो। जानना चाहते हो क्या बोलना है? रखने के पहले एक छोटा सा अनुभव ले लेते हैं। अनुभव क्यों लेते हैं? क्योंकि तुम जैसे बहुत सारे बच्चे हैं। आपको पता हमारे यहाँ सारे काम बहुत गुप्त किए जाते हैं, हम बहुत सीक्रेटली काम करते हैं। ये जितने तुम्हें अनुभव सुनाते हैं वो हजारों में से कोई एक चुन करके जिनका इच्छा है, जिनका मन है, सबके सामने बात रखी जाए, सिर्फ उन्हीं का हम सुनाते हैं आपको। है तो हमारे पास बहुत है, क्योंकि हमारा जो काम है वो बहुत सीक्रेटली करने वाला है। हम बहुत बहुत पर्सनलाइज्ड लेवल पे वर्क करते हैं, तो इसलिए हम हर बात तो नहीं सुना सकते आपको। फिर भी हमारे पास बहुत ज्यादा होने की वजह से हमारे एक दिन एक आपके मतलब भर का तो ले ही आते हैं। और हम क्या लेते हैं, हमारे तो सामने बच्चे ही बोल देते हैं कि ये वाला आप सार्वजनिक कर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। हुँ? तो आपको अनुभव सुनाने के पीछे एक बड़ा मंतव्य है कि हम सालों से ये आपको अनुभव सुना रहे हैं, लगातार रोज अनुभव सुनाते हैं, कोई एक दिन थोड़ी सुनाते हैं, रोज हर दिन जब भी हम आएंगे तो एक अनुभव हमारे साथ आएगा मिनिमम। और सत्य मानिए, अगर हमें सारे के सारे लोग बता दें, सारे के सारे लोग अनु, अनुमति दे दें केवल कि सुना दीजिए, सुनाए लायक होते नहीं इसलिए नहीं सुनाता, तो सत्य मानो चार घंटे का एपिसोड सिर्फ अनुभव में निकल जाएगा, है ना। चलो एक अनुभव ले लेते हैं। Voice message please.
नमस्ते गुरुजी,
आपके चरणों में कोटि कोटि वंदन। अगस्त महीने से आपसे जुड़ी हुई हूँ, आपकी संस्था से। पहले मैं काफ़ी गुस्सा करती थी, काफ़ी चिड़चिड़ा स्वभाव था मेरा, पर आपसे जुड़ने के बाद मैं अब ज़्यादा गुस्सा नहीं करती। अब मुझे मैं काफ़ी शांत रहने लगी हूँ और काफ़ी पॉजिटिव हो गई हूँ, पॉजिटिव रहने लगी हूँ। आप आपने बताया बताया था कि पानी नमस्कार करके पानी पियो, तो मैं वो भी कर रही हूँ। पूरा दिन अपने आप को आशीर्वाद देती हूँ, सोते समय आशीर्वाद देती हूँ। ये सब करने से मेरी लाइफ में काफ़ी पॉजिटिविटी आई और मेरी लाइफ में काफ़ी प्रॉब्लम आ रहे थे, तो दो बार तो पूजा से प्रॉब्लम ठीक हुए। पहली बार मैंने आपसे पूजा करवाई तो प्रॉब्लम ठीक हुआ, वापस वही प्रॉब्लम आया, मैंने आपके यहाँ वापस पूजा कर लगवाई। अभी मेरी पूजा चल रही है, मेरे दोनों बच्चे वापस घर आ गए हैं। Thank you so much Guruji, आपका आशीर्वाद ऐसे ही मुझ पे बनाए रखिए। जैसे मेरे बच्चे मेरे घर पे वापस आ गए, मेरे पास वापस आ गए, वैसे ही मेरे पति भी मेरे पास आ जाए और मेरा संसार सुखी हो जाए। मुझे जीवन भर मेरे पति का साथ और संबंध मिला रहे। मैं अपने पति और बच्चों के साथ सुख समृद्धि में खुश रहूं। प्रभु गुरुजी ऐसा आशीर्वाद दीजिए, प्लीज़ गुरुजी ऐसा आशीर्वाद दीजिए। इतनी चीज़ें ठीक हुई है तो आगे भी हो जाएगी आपके आशीर्वाद से। Thank you so much Guruji.
बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत साधुवाद, बहुत आशीर्वाद। परमात्मा शिव आपको प्रसन्न करे, आनंदित करे, सुव्यवस्थित करे और आपकी हर इच्छा पूरी। अब करना क्या है, दोनों की दोनों सुपारियों को राइट और लेफ्ट गाल के अंदर रखिए पहले थोड़ी देर उपाय करने के पहले। ये उपाय रात्रि में ही करिएगा, सूर्यास्त के बाद करिएगा। कोशिश करिएगा सारे काम से निवृत्त हो जाए, जब सोने जा रहे हो तब करें। सोने जाते समय थोड़ी बहुत देर अपने मुंह में एक तरफ राइट साइड और एक तरफ लेफ्ट साइड सुपारी को मुंह में दबा के रखिएगा बहुत प्यार से। जैसे लोग पान खाते हैं खाना पीना खाने के बाद, उस तरह से दबा के रखिएगा। चबाना नहीं है उसको, दांत नहीं लगाना, उसमें कुछ नहीं करना, सिर्फ उसे अपने ही मुख के रस से भीगने देना है। ये प्रेम का रस है, जितना ज्यादा भीगेगा उतना ज्यादा अच्छा होगा, भीगने दीजिए। और बीच बीच में आपको बोलना है ओम त्रिम। क्या बोलना है? ओम त्रिम, ओम त्रिम, ऐसा बोलते रहिए बीच बीच में, लगातार नहीं, थोड़ी थोड़ी देर में, जब याद आ जाए तब बोलिएगा। बहुत देर भी मत रखिएगा, मैक्स मैक्स बीस पच्चीस मिनट बहुत है, दो चार पांच मिनट से लेके बीस पच्चीस मिनट तक रखा जा सकता है। उसके बाद अब ध्यान रहे, जो दाहिनी तरफ से निकालिएगा वो दाहिनी रखिएगा, जो बाएं तरफ से निकालिएगा उसे बाएं तरफ रखिएगा, और रखते समय भी वही बोलकर रखिएगा, ओम त्रिम अब जब आप ऐसा करेंगे तो थोड़ा वाइब्रेशन फील होगा। और हाँ, एक खास बात, सुपारी का जो सपाट वाला भाग है उसको नीचे मत रखिएगा, उसे उल्टा करके रखिएगा, उसकी नोक नीचे, सपाट वाला हिस्सा ऊपर, और गद्दे से दबा दीजिएगा। बस ऐसा करके आप आराम से बिस्तर पे सो जाइए, रात भर सोते रहिए। प्रातः फिर सारे काम से निवृत्त होकर के, प्रातः फिर जब सारे कामों से आप निवृत्त हो जाएं, फ्री हो जाएं, तो तो क्या करें, तो इन सुपारियों का स्थान चेक कर लें, कितना एक दूसरे के पास आए हैं। जितना मैक्स पास बढ़े होंगे उतनी संभावनाएं बढ़ जाएंगी। पास नहीं भी बढ़े होंगे तो बहुत चिंता करने की आवश्यकता नहीं है, काम होने में थोड़ा समय लग सकता है पर होगा निश्चित तौर पर। इन सुपारियों को अब एक्चुअली असली काम है जहां से आपके काम में वृद्धि होगी। किसी भी केले की जड़ के नीचे दबा देना है, और वो भी उस समय भी वही ओम त्रिम। तो ये ओम त्रिम तीन बार होगा। ऐंकारी सृष्टि रूपायै ह्रीं काली प्रतिपालिका क्रीं काली काम रूपिण्यै बीज रूपे नमोस्तुते। और ये बहुत शक्तिशाली मंत्र है, इसका उपयोग बड़ी श्रद्धा और विश्वास के साथ करिएगा। इसे कीलित किया गया है, गुरु आदेश की आवश्यकता पड़ेगी, इसे बड़े मन से बड़े ढंग से करिएगा। और हाँ, अच्छे मुहूर्त में अच्छे दिनों में ज्यादा काम करता है। तो रात्रि चल रही है ना, ज्यादा काम करेगा, थोड़ा मन से करना, पूरी श्रद्धा और विश्वास के साथ रहना। तो मुस्कुराओ, सुंदर बनने की कोशिश करो, हर आधे घंटे में प्रणाम करके पानी पीना। प्रयास करो अपने को मूल्यवान बनाओ, प्रयत्न करो अपने को बेहतर बनाओ, प्रयत्न करो कि तुम पहले ठीक हो जाओ, कोशिश करो कि तुम ग्रहों को धोखा देने में कामयाब हो जाओ। ग्रहों को क्लेश करना हमारा काम है, हम तुम्हारे जीवन को बेहतर बनाने के लिए नियमबद्ध हैं, वचनबद्ध हैं, हम हैं आपके साथ। तो मत रोना, मत बिलखना, परेशान होना, प्रीवियस लाइफ भी मत बताना, पैसों का आदान प्रदान कदाचित मत करना। रिश्तों को ठीक करने का काम इन सब चीजों से नहीं, तुम्हारे गुरु के आदेश से होगा। मैं हूं आपके साथ। ओम नमः शिवाय।